नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedPharma 24x7 में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे rebez DSR capsules के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Rebez DSR capsules Emcure pharmaceuticals द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जिसके एक स्ट्रिप में 10 कैप्सूल होता है और इसके एक स्ट्रिप की कीमत है वन एटी रुपीज़। इस मेडिसिन का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है यानी सॉल्ट कॉम्पोजिशन, वो है domperidone 30 मिलीग्राम और rabeprazole 20 मिलीग्राम। बात करेंगे इसके यूजेस के बारे में, यानी किस मेडिकल कंडीशंस में ये दवा रिकमेंड किया जाता है। तो ये दवा acidity को ट्रीट करने में काम आता है, यानी अगर आपको acidity की प्रॉब्लम है तो आप ये दवा को ले सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी को गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज़ है यानी GERD, तो इस कंडीशन में भी ये दवा रिकमेंड किया जाता है। GERD एक ऐसी प्रॉब्लम है जहां हमारे पेट में प्रोड्यूस हुआ एसिड बैकफ्लो करता है इसोफेगस में, जिसके कारण heartburn, chest pain, nausea, sensation of lump in the throat या स्टोमक पेन जैसे सिम्टम्स देखने को मिलता है। ये दवा peptic ulcer disease को भी ट्रीट करने में काम आता है। ये एक ऐसी बीमारी है जहां आपके पेट में या इंटेस्टाइन में अल्सर फॉर्म हो जाता है, जिसके कारण आपको स्टोमक पेन हो सकता है, आपको फ्लैटुलेंस यानी आपके पेट फूल सकते हैं, आप जो खाना खा रहे हैं वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो सकता है, आपको बार-बार वॉमिटिंग हो सकती है या फिर आप हमेशा थकान महसूस करेंगे। तो peptic ulcer disease को भी ट्रीट करने में ये दवा रेकमेंड किया जाता है। तो ये दवा हमारे पेट में प्रोड्यूस होने वाले एसिड के प्रोडक्शन को कम करता है और हमें acidity, GERD और peptic ulcer disease जैसी बीमारी से बचाता है। बात करेंगे इसके Dose के बारे में। तो ये दवा आप खाना खाने के 15 से 30 मिनट पहले इसे ले सकते हैं और इसका Dose डिपेंड करेगा आपके कंडीशन के ऊपर। तो आपके डॉक्टर ने आपके कंडीशन को देखते हुए आपको जिस प्रकार इसका Dose रिकमेंड किया है आप वही फॉलो करें। ये दवा लेने के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे डायरिया, स्टोमक पेन, फ्लैटुलेंस यानी पेट फूल जाना, आपकी माउथ हमेशा ड्राई रह सकते हैं या फिर आपको हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सारे ही साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ही टेम्परेरी हैं, जल्दी ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि ये साइड इफ़ेक्ट्स जल्दी ठीक नहीं हो रहा तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हैं। बात करेंगे कुछ प्रिकॉशंस के, यानी ये दवा लेने के दौरान आपको किन बातों का ख्याल रखना है। तो ये दवा अगर आप 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ले रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर के एडवाइस के बिना ये दवा ना लें। ये दवा लेने के दौरान आपको गर्म चाय, गर्म कॉफ़ी, ज़्यादा स्पाइसी फूड यानी मसालेदार खाना, चॉकलेट्स या फिर किसी प्रकार के जंक फूड्स कंज्यूम नहीं करना है, तो आप ये बात का ध्यान रखें। अगर आपको लीवर या किडनी की प्रॉब्लम है तो ये दवा लेने से पहले आप अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करें।
आप किसी और मेडिकेशंस पर हैं, यानी अगर आप किसी और डिजीज़ के लिए दवा ले रहे हैं या फिर अगर आपको कोई और प्रॉब्लम है, बीमारी है, तो आप अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करें। अगर आप प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट किए बगैर इस दवा को ना लें। ये दवा लेने के दौरान आप ध्यान रखें कि आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना है। तो ये था दोस्तों आज rebez dsr capsules के बारे में। इसके रिगार्डिंग अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे इसके रिगार्डिंग और अधिक से अधिक आपको जानकारी दे पाएँ। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।